संसद की सुरक्षा में चूक मामले को लेकर लगातार एक्शन जारी है।...तो दूसरी तरफ विपक्ष इस मामले को लेकर सरकार पर सवाल उठा रहा है और पीएम मोदी अमित शाह से सदन में आकर बयान देने की मांग कर रहा है।...इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक अखबार को दिए इंटरव्यू में संसद की सुरक्षा में हुई चूक पर दुख जताया है। उन्होंने कहा है कि इस मामले की जांच जरूरी है और साथ ही साथ इस केस की गहराई में जाना जरूरी है। पीएम मोदी ने कहा कि ऐसा करने पर ही मामले का समाधान मिल सकेगा। संसद की सुरक्षा में हुई चूक को लेकर विपक्ष लगातार केंद्र सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहा है। इन दिनों शीतकालीन सत्र भी चल रहा है, लेकिन सुरक्षा चूक को लेकर विपक्ष के हंगामे के बीच कई बार सदन को स्थगित करना पड़ा है। आपको बता दें कि संसद पर आतंकी हमले की बरसी के दिन 13 दिसंबर को दो लोगों ने सदन में घुसकर स्मोक बम से अटैक किया। स्मोक बम की वजह से सदन में पीले रंग का धुआं फैल गया। इसके चलते सांसदों की जान को खतरा भी पैदा हुआ। हालांकि पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए न सिर्फ सदन में घुसने वाले बल्कि सदन के बाहर मौजूद साथियों को भी गिरफ्तार कर लिया। पुलिस इस मामले की जांच कर रही है और सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो आपको बता दें ये मामला 13 दिसंबर का है, जब सदन में दो लोग घुस गए थे स्मोक बम लेकर और उन्होंने स्मोक बम फेंका और वहां पर धुआं धुआं हो गया। ऐसे में ये बड़ी सुरक्षा में चूक सदन में सामने आई, बड़ी लापरवाही ये रही और विपक्ष इसको लेकर लगातार हमलावर है। लगातार सदन में हंगामा देखने को मिला है और ऐसे में सदन की कार्रवाई भी नहीं हो पा रही है। लगातार विपक्ष मांग कर रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह सदन में आकर जवाब दें और पीएम मोदी का अब इसको लेकर बयान आया है। उन्होंने इस घटना को चिंताजनक बताया है। साथ ही उन्होंने कहा है कि इस मामले की जांच जरूरी है और इस केस की गहराई में जाना जरूरी है। पीएम मोदी ने कहा कि ऐसा करने पर ही मामले का समाधान मिल सकेगा।